अब क्लास टाइमिंग्स जो हैं ये फिक्स्ड हैं, वेरिएबल नहीं है ज़रा भी। किस तरीके से फिक्स्ड है मैं भी आपको बताता हूँ, आपको दिन का, मिनट का, घंटों का सारा पता चल जाएगा अभी कि क्लास टाइमिंग कब होगी, किस तरीके से हमारी क्लास होगी, ठीक है। स्क्रीन आपके सामने ही है। यहाँ पे अगर आप गौर करें, हमारा ये जो कोर्स है ये Python ka chilla जो है ये टोटली ऑनलाइन है, no in person classes are available, ठीक है। सेकेंडली हमारे पास, मैं सारे की सारी स्लाइड जो है आपके सामने ले आता हूँ। तो ये हमारा क्लास टाइमिंग है। अगर आप गौर करें ट्यूसडे एंड थर्सडे को हमारी क्लास होगी 50 से 70 मिनट की, डिपेंडिंग ऑन द टास्क जो हम कर रहे हैं। ऑफ कोर्स कभी टॉपिक बड़ा होता है, कभी छोटा होता है, कभी डिस्कशन बड़ी चली जाती है, कभी छोटी होती है, उसकी बेस पे ये क्लास होगी। And here if you see, 9 बजे पाकिस्तानी टाइम पे हमारी क्लास हुआ करेगी, एग्जैक्टली 9 बजे, ठीक है। ऑफ कोर्स ये वाला जो टाइम है ये फिक्स है। कब तक फिक्स है मैं आपको पहले बता देता हूँ। ये वाला टाइम हमारा तब तक फिक्स है जब तक यूरोपियन टाइम में जो है विंटर टाइम नहीं आता, ठीक है। क्यों? क्योंकि अब पाकिस्तान और जर्मनी का जो डिफरेंस है वो है 3 घंटे का, यानी कि आपके पास अगर 9 बजते हैं, मेरे पास 6 बजते हैं, तो जब ये घंटा एक और बड़ा हो जाएगा तो फिर मुझे 5 बजे क्लास देनी पड़ेगी, which is impossible for me. So at that time we will convert this class to 9:30 और 10 o'clock. I will let you know before those time changes at least a week ago, ठीक है। अब आप कहते हैं कि मेरे पास तो टाइम नहीं है, 9 बजे मैं क्लास नहीं ले सकता। Don't worry about that, हम आपको एल एम एस सिस्टम प्रोवाइड कर रहे हैं। इसी वजह से जो आपकी फ़ी है वो इतनी रखी गई थी कि आपको सारे के सारा recorded lectures everything we can manage and provide you, ठीक है। तो इस वजह से आपको लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम के थ्रू हर एक लेक्चर, हर एक नोटबुक, हर एक रिसोर्सेज आपके पास अवेलेबल होगा within each I would say lecture, या आप कह सकते हैं कि विद इन ईच टॉपिक, ठीक है। अब दूसरी जो हमारी मीटिंग होगी संडे को होगी 50 से 70 मिनट की, अगेन 5 बजे पाकिस्तानी टाइम पे, यानी कि संडे को 5 बजे ये मीटिंग होगी। एंड डेली, डेली नहीं मतलब ट्यूसडे एंड थर्सडे को 9 ओ क्लॉक। अब फॉर्म में लिखा था मैंने every second day, of course 7 दिन होते हैं तो एवरी सेकेंड डे नहीं हो सकता पॉसिबल, इस वजह से we have to do something like this. आपके पास जुमा हफ्ता 2 दिन होंगे और मंडे एंड वेंसडे 2 दिन ये होंगे। 4 दिन आप प्रैक्टिस करेंगे, 3 दिन आप क्लासेस लेंगे, ठीक हो गया। ये क्लियर हो गई जी क्लासेस कैसे होनी है। अब क्लासेस के लिए जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपको मद्देनजर रखने, वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ।